क्या हालचाल है भाई लोग। आज की वीडियो बहुत ही जोरदार होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने टैबलेट को यूज करके, ये मेरे हाथ में Samsung Galaxy Tab A 10.1, तो कैसे अपने टैबलेट को यूज करके यूट्यूब पे teaching videos बना के डाल सकते हो। इसमें सिर्फ आपको टैबलेट चाहिए होगा और एडिशनल आपको कुछ भी लैपटॉप वगैरह खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ऐसी ट्रिक, ऐसा तरीका और ऐसी प्रोसेस आज की वीडियो में मैं बताने वाला हूं। तो अगर बात अच्छी लगी तो सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो और वीडियो पूरी देखने के बाद शेयर भी कर देना। तो जल्दी से आपको बताता हूं कि इसके लिए आपको क्या चाहिए होगा। सबसे पहले तो आपको एक टैबलेट चाहिए होगा क्योंकि हम टैबलेट में ही बनाने वाले हैं और स्पेसिफिकली ये सैमसंग का टैबलेट अगर हो तो बहुत अच्छी बात है। उसके बाद दोस्तों आपको चाहिए होगा एक स्टाइलस। स्टाइलस आप खरीद भी सकते हो या फिर आप घर पे भी बना सकते हो। मैंने इस चैनल पे होममेड स्टाइलस पांच मिनट में बनाने की वीडियो डाली हुई है, तो लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में दिया, नहीं देखी तो देख लो। पांच मिनट में खुद का स्टाइलस भी बना सकते हो या फिर खरीद सकते हो, जैसा भी आप चाहो। उसके अलावा आपको एक चाहिए होगा एक्सटर्नल माइक्रोफोन। उसकी जरूरत है नहीं, लेकिन वो मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि उससे ऑडियो आपकी अच्छी रिकॉर्ड होगी। और उसके बाद आपको डाउनलोड करनी होगी कुछ तीन free apps. फ्री है, बिल्कुल फ्री है, प्ले स्टोर पे मिलती है, वो डाउनलोड करनी होगी। जिसमें पहली ऐप होगी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की ऐप, जो कि फ्री है, डाउनलोड कर लीजिए, जिसमें हम लोग अपना पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन बनाएंगे जिससे आप पढ़ाते हैं। क्योंकि आजकल जो स्टाइल चल रहा है पढ़ाने का कि लोग प्रेजेंटेशन बना लेते हैं, उसको पीडीएफ बना के उसका और फिर उस पर सब कुछ पढ़ाते हैं, तो प्रेजेंटेशन बनाना पड़ेगा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में। उसके अलावा जो ऐप चाहिएगी वो चाहिएगी Samsung Notes की, जो कि सैमसंग के टैबलेट पे बाय डिफॉल्ट मिलती है। उसको आप अपडेट करा लीजिएगा, फुल अपडेट जो लेटेस्ट वर्जन है उस पर। और उसके साथ में हमें चाहिए होगा screen recorder No Ads नाम की ऐप, जिससे हम अपने टैबलेट की स्क्रीन रिकॉर्ड करने वाले हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले तो आपको बनाना होगा अपना पीडीएफ। मैं अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू कर लेता हूं ताकि आप देख सको कि मैं कहां पे पीडीएफ बना रहा हूं, कैसे बना रहा हूं, वो चीजें आप देख पाओ। इसके लिए मैं जस्ट अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग की ऐप को चालू कर लेता हूं। ओके, तो ये देखिए मैंने अभी ये अपने टैबलेट की स्क्रीन रिकॉर्डिंग को चालू किया। हाँ जी, तो ये स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो रही है चालू। Three two one and go. Okay, तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू हो गई। तो मैं दिखाता हूं आपको। देखिए ये आपके सामने है, ये मैंने माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पावर पॉइंट खोला हुआ है जो कि टैबलेट का वर्जन है। तो इसमें देखिए मैंने ये पीडीएफ बनाया हुआ है पहले से, आपको दिख रहा है, साइड में मैं भी दिख रहा हूँ थोड़ा सा। तो देखिए इसमें मैंने बताया है कि how to make teaching videos. Okay, तो ये प्रेजेंटेशन आपको बनाना होगा अपने हिसाब से, जिस भी टॉपिक को आप पढ़ाना चाहते हैं उस वैसा प्रेजेंटेशन आप बना लीजिए। और उसके बाद में आपको क्या करना है, जो ऐप्स मैंने बताया वो डाउनलोड कर लीजिए। जब आप वो ऐप्स डाउनलोड कर लें सारी, तो उसके बाद आपको करना क्या है, सिंपल है, बहुत सिंपल है। आपको जब आप पूरा प्रेजेंटेशन अपना कंप्लीट कर लें, अलग अलग स्लाइड बना ले, देखिए ऐसे हर स्लाइड के आगे न्यू स्लाइड ऐड करेंगे तो देखिए यहाँ पे क्लिक करेंगे ये न्यू स्लाइड पे, तो ये न्यू स्लाइड यहाँ पे बन जाएगी और नई स्लाइड आ जाएगी। तो ऐसे आप अपनी अलग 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 जितने भी आप टॉपिक पढ़ाना चाहते हैं सारी स्लाइड बना लीजिए। उसके बाद आपको करना क्या है, सिंपली ये जो फाइल्स दिखा हुआ है फाइल पे आप क्लिक करेंगे, ठीक है। अब आपको सेव पे क्लिक नहीं करना, आपको क्लिक किस पे करना है, शेयर पे। ओके, शेयर पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पूछेगा फुल डॉक्यूमेंट शेयर करना है या फिर करंट स्लाइड को शेयर करना है। तो हमको क्या करना है, हमको फुल डॉक्यूमेंट पढ़ाना है, तो हम फुल डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे। ओके, अब ऑप्शन जो निकल के आता है वो आता है प्रेजेंटेशन का और पीडीएफ का। तो हमें इसको पीडीएफ में शेयर करना है। पीडीएफ में शेयर किसको कर रहे हैं अभी बताऊंगा। जैसे आप पीडीएफ में शेयर को करेंगे तो ये इसका पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन का ऑटोमेटिकली पीडीएफ बना देगा। उसके बाद आपके सामने कुछ एक ऑप्शन खुल के आएंगे। देखिए ये सामने ऑप्शन आ चुके हैं। अब जब ये ऑप्शन निकल के आए तो इसमें आपको सिलेक्ट करना है ये क्रिएट नोट का जो ऑप्शन है। ये कौन सी ऐप है? Samsung Notes की जो ऐप है उसका ऑप्शन है। तो इस क्रिएट नोट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा। क्रिएट नोट पे क्लिक किया, ओके। अब देखिए जैसे आप क्लिक क्रिएट नोट पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद में आपका जो ये है खुल जाएगा Samsung नोट में पीडीएफ। ओके, तो अभी देखिए यहाँ पे ये कीबोर्ड निकल के आ गया, लेकिन हमें तो लिख के जो है पीडीएफ पढ़ाना है ताकि हम मार्किंग कर सके, समझा सके। तो उसके लिए आपको जो ये ऊपर देखिए यूं लाइन का सा लोगो है, इस पे क्लिक करना है। तो देखिए अब ये बन चुका है राइटेबल पीडीएफ। ओके, तो इसको दो अंगुलियों से आप जूम कर लीजिए, जितना चाहें आप उतना आप जूम कर सकते हैं। तो अब देखिए अब मैं आपको बताता हूं कि how to make teaching videos, how to make teaching videos. Okay, यहां से आप अपने जो पेन का है कलर चेंज कर सकते हैं। देखिए यहां से मैं मान लीजिए रेड कर लेता हूं इसको। तो भाई टीचिंग वीडियो बनानी है किसी पे बना सकते हो यूजिंग Samsung Tab A और एनी अदर टैबलेट, ऐसे पढ़ाते हैं आजकल लोग। उसके बाद आप या तो साइड में है जो दो अंगुलियों से इसको ऊपर खिसका सकते हैं पीडीएफ को। तो ये देखिए मैं अब नेक्स्ट पेज पे जाता हूँ। You need following things, आपको क्या क्या जरूरत पड़ेगी। एक टैबलेट जो कि प्रोबेबली सैमसंग का टैबलेट होगा तो ज्यादा अच्छा होगा। ये देखिए होममेड स्टाइलस से लिख रहा हूं मैं, और एक स्टाइलस ये होममेड है हमारा स्टाइलस तक मैंने बनाया है, वीडियो इसकी मैंने डाली हुई है, देख लीजिएगा। और उसके अलावा एक एक्सटर्नल माइक, माइक कौन सा लें, बोया का माइक ले सकते हो, उसकी केबल भी बड़ी लॉन्ग आती है और माइक भी अच्छा होता है वो। उसके अलावा स्क्रीन रिकॉर्डिंग नोट्स जैसा मैंने बताया, ये डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से, फ्री में मिलेगी। Samsung Notes App अपडेटेड होनी चाहिए क्योंकि अपडेटेड में ही राइट पीडीएफ को इंपोर्ट करने का और राइट करने का ऑप्शन मिलता है, और उसके साथ Microsoft Office App जिसमें हमने पीडीएफ बनाया है। तो अभी मैं बनाए हुए पीडीएफ पे आपको पढ़ा के दिखा रहा हूं, तो आप भी ऐसे पढ़ा सकते हैं। ओके, उसके बाद में सारी ऐप जो है प्ले स्टोर पे अवेलेबल है फ्री में। यहाँ से देखिए आप जो है अपने पेन का साइज भी चेंज कर सकते हो कि पेन जो है आप कितना मोटा आपको चाहिए। यहाँ से देखिए इसको बढ़ा के इसका पेन का साइज भी आप चेंज कर सकते हो। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। स्टेप्स क्या है भाई टीचिंग वीडियो क्रिएट करने के लिए। तो स्टेप्स में देखिए सबसे पहले तो क्रिएट करेंगे पीडीएफ उस टॉपिक पे जिस पे आप पढ़ाना चाहते हो यूजिंग Microsoft Office App. उसके बाद save file as PDF on tablet internal memory. अब इसको सेव फाइल एज पीडीएफ नहीं करना है, आपको क्या करना है, आपको शेयर दबाना है और उसके बाद में फुल डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना है, उसके बाद में क्रिएट नोट पे क्लिक करना है, जैसा मैंने अभी आपको बताया। आप दोबारा देख लीजिएगा, एक बार में समझना है, दो तीन बार देखेंगे तो आपको प्रोसेस सारी समझ में आ जाएगी। उसके बाद ऑफिस ऐप को क्लोज नहीं करना है, क्यों? क्योंकि वो ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाएगी जब हम हमारा ये नोट्स में खुल जाएगा। ओके, तो ये थोड़ा सा एक आउटडेटेड वर्जन हो गया, इसको काट देते हैं, पढ़ाना हूं मैं आपको। Open PDF on write on PDF, write on PDF ये पुरानी ऐप थी, अभी हम किसमें करेंगे, सैमसंग Samsung Notes में इसको ओपन करेंगे जो कि हमने अभी ऑलरेडी ओपन की हुई है। उसके बाद चलिए नीचे स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऐप की सेटिंग, screen recorder जो आपको मैंने बताया screen recorder No Ads, उसमें आप जब जाओगे उसको ओपन करोगे तो उसको ओपन करने के बाद आपको सेटिंग के लोगो पे जाना होगा। सेटिंग का लोगो कुछ ऐसा ऐसा आता है, नीचे उसके बॉटम में ऐसे आपको दो चार लोगो दिखेंगे, यहाँ पे कैमरे का निशान दिखेगा, एक बीच में सेटिंग का लोगो दिखेगा। तो उस सेटिंग के लोगो पे आपको जाना है, वहां पे जाके आपको रेजोल्यूशन ढूंढना है। उस सेटिंग में नीचे आप ड्रॉप डाउन करेंगे, रेजोल्यूशन मिलेगा। रेजोल्यूशन को ninety twenty into ten eighty पर सेलेक्ट करना है। उसके बाद ओरिएंटेशन को लैंडस्केप पे सेलेक्ट करना है क्योंकि हमको लैंडस्केप वीडियो बनानी है। और change audio source to mic, mic पे सेलेक्ट कर दिया। अगर आपके पास माइक है, एक्सटर्नल माइक है, तब इसको माइक पर सेलेक्ट कीजिएगा, अदरवाइज इसको इंटरनल ऑडियो पे ही रहने दीजिएगा, बाय डिफॉल्ट कोई चेंज मत कीजिएगा इसमें। और फिर उसके बाद में स्क्रीन रिकॉर्डिंग आप चालू कर दीजिए। तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू कर देंगे, उसके बाद अपने पीडीएफ पे आ जाइए, जो ये Samsung Notes की ऐप है। अब देखिए recording process after starting screen recorder, write on PDF की जगह हम Samsung Notes काम में ले रहे हैं यहाँ पे। ओके, Samsung Notes में हमने ओपन की हुई है, अभी देख रहे हो आप उसी पे चल रहे हैं। और राइटिंग पीडीएफ यूजिंग स्टाइलस, यानी कि पीडीएफ पे अभी जैसे मैं स्टाइलस, ये होममेड स्टाइलस काम में लेके लिख रहा हूँ, तो ऐसे आप समझा सकते हो अपना जो भी टॉपिक, मेरा टॉपिक है कि कैसे बनाए वीडियो, आप अपना कोई भी अलग टॉपिक समझा सकते हो। उसके बाद at the end of teaching close screen recording from notification panel. तो देखिए ये ऊपर से नोटिफिकेशन पैनल आप जो ही नीचे करोगे तो यहाँ पे देखिए स्क्रीन रिकॉर्डिंग चल रही है, तो इसको यहाँ पे ये जो स्टॉप का बटन है इसको दबा के आप रोक सकते हो। ओके, उसके बाद your teaching video is now recorded, ये थोड़ा सा मिनिमाइज हो गया तो इसको हम वापस से ओपन कर लेते हैं। ओके, यह लिख रहा है your teaching video is now recorded, edit if needed using KineMaster और अदर मोबाइल, अदर जो वीडियो एडिटर है, चाहे वो मोबाइल पे हो या फिर पीसी पे। यानी कि अगर आप मान लीजिए आपको स्टार्टिंग के कुछ काटना हो सकता है, क्योंकि आपने जब चालू किया और आप जब तैयारी कर रहे होते हैं और एंड में कुछ रह जाता है, कुछ भी आ जाता है बीच में, तो उसको आप एडिट कर सकते हैं। या तो आप उसके लिए काइन मास्टर को यूज में लीजिए और या फिर आप और कोई भी वीडियो एडिटर जो काम में ले सकते हैं, किस पे, विंडोज पे या फिर अपने टैबलेट पे खुद एडिट करने के लिए। और उसके बाद में जस्ट उसको आप कर दीजिए अपलोड। तो दोस्तों इतना सिंपल है, टैबलेट पे नाउ कुछ भी नहीं लगेगा, सिर्फ एक टैबलेट और स्टाइलस भी आप घर पे बना सकते हो और अपनी वीडियोस, teaching videos बना के यूट्यूब पे डाल सकते हो, जो कि आजकल बड़ा ट्रेंड है, टीचिंग वीडियो बड़ी चल रही है। तो आप अपना खुद का यूट्यूब चैनल बड़ी आसानी से स्टार्ट कर सकते हो अगर आपके पास है एक सैमसंग का टैबलेट, चाहे वो Samsung Galaxy A tab ten point one हो या फिर और दूसरा सैमसंग का टैब। सैमसंग का इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि ये Samsung Notes की ऐप है, ये सैमसंग के टैबलेट पे ही अवेलेबल है। तो इस टैबलेट का भी रिव्यू मैंने डाला, उसके लिंक सारे मैंने नीचे दिए हुए हैं और अमेजोन पर अगर ये टैबलेट देखना चाहते हो तो उसका भी मैंने नीचे लिंक दिया है, आप देखिए और अच्छा लगे तो बाय कीजिए। और अगर आपको टीचिंग वीडियो स्टार्ट करनी है तो इस टैबलेट को आप खरीद सकते हो, इसमें आप पढ़ भी सकते हो और पढ़ा भी सकते हो, दोनों काम एक साथ कर सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो अच्छी लगी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कीजिए। मेरा नाम है शुभम, आप देख रहे हैं IT Pandit. वीडियो हो गई है खत्म। जय हिंद, वंदे मातरम।